नमस्कार दोस्तों, मैं vimlesh.gautam और आप देख रहे हैं ट्रिपल बी Overseas। दोस्तों, हमारा अगला सेमिनार है वो गुवाहाटी में होने वाला है। गुवाहाटी में ये सेमिनार होगा 10 तारीख को, टेंथ ऑफ September को, और ये नॉर्थ ईस्ट के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वैसे हम नॉर्थ ईस्ट में और भी सेमिनार्स करेंगे, लेकिन ये नॉर्थ ईस्ट के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट इसलिए क्योंकि ये सेमिनार वहाँ पर पहला होगा, जिसमें अभी लाइक काफ़ी सारे लोग हैं, उनकी इंक्वायरीज आ रही थी कि आप उस साइड कीजिए, तभी हमने प्लान किया कि हमें गुवाहाटी में भी सेमिनार करना चाहिए। सो दोस्तों, सेमिनार सेम पैटर्न पर होगा, सेम लाइक प्रोसेस कैसे होती है, ऑथेंटिक प्रोसेस कैसे होती है, आपको किस तरीके से प्लानिंग करनी है, कौन सा देश, कौन सी प्रोफाइल आपके लिए सुटेबल हो सकती है और कौन सी प्रोसेस आपके लिए फिट हो सकती है, आपको क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, आपको क्या-क्या रिसर्च करना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको करना चाहिए अप्लाई करने के लिए। उन सभी चीज़ों को ध्यान में रख के इस सेमिनार में आपको गाइड किया जाएगा, बताया जाएगा, और जिससे कि आप आने वाले टाइम पर एक अच्छी प्लानिंग कर सको, करियर प्लानिंग कर सको। दोस्तों, जो भी हमारे पास में करंट अवेलेबल जॉब्स हो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी, जो रिक्वायरमेंट अपकमिंग टाइम में आ सकती है फ्यूचर में, मे बी 15 दिन में, एक महीने में या डेढ़ महीने में आने वाली हैं, उन वैकेंसीज़ के बारे में भी आपको जानकारी मिलेगी। इसलिए जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल, अगर वो स्टडी के लिए आने वाले हैं तो 16 साल से लेकर पैंतालीस, पैंतीस साल के बीच में, और जॉब के लिए आने वाले हैं तो 20 साल से 45 साल के बीच में आ सकते हैं। दोस्तों, इसमें लाइक स्टडी का ज़्यादा वो नहीं है। स्टडी में जो लोग Singapore, रशिया, इन देशों में जाना चाहते हैं या यूरोप के कुछ देशों में जाना चाहते हैं, उनके लिए है। अदर पार्ट ऑफ कंट्री जो, जो भी अपना जैसे कनाडा है, यूएस है, उनके लिए अभी ज़्यादा फोकस नहीं रहेगा। तो जो लोग यूरोप में, Singapore में, रशिया में, इन एरियाज़ में अगर वो स्टडी के लिए जाना चाहते हैं या फिर जॉब के लिए जाना चाहते हैं, उन लोगों के लिए सेमिनार डेफिनेटली काफ़ी लाभदायक होगा, काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या स्कोप काफ़ी अच्छा होता है और जिसके बारे में हम लोग प्रॉपर तरीके से काम करते हैं, हमारा फोकस्ड एरिया है, हम उसके ऊपर ज़्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं, वहाँ के लिए जो भी चीज़ें होंगी हम आपको डिटेल में इन्फॉर्म कर सकते हैं। और जहाँ पर हमारा फोकस नहीं होगा उसके बारे में डेफिनेट, डेफिनेटली हम आपको ज़्यादा सजेस्ट भी नहीं कर सकते हैं और उसके ऊपर ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी नहीं हो सकते हैं। इसके लिए जो यूरोप में, Singapore में, रशिया में, जिन देशों में हम लोग काम कर रहे हैं, उनके लिए कोई इंक्वायरी है किसी भी रूप के लिए, चाहे वो स्टडी में हो या फिर जॉब के लिए है, वो डेफिनेटली प्लान करके आ सकते हैं। मेडिकल फिट होना चाहिए, फिजिकल फिट होना चाहिए और क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं होना चाहिए, पासपोर्ट में कम से कम 1.5 साल की वैलिडिटी होना चाहिए, जो नॉर्मल क्राइटेरिया है वो उनका होना चाहिए। और, अ, इंग्लिश ऑब्वियसली जहाँ पर रिक्वायरमेंट इंग्लिश की है उनको उतनी इंग्लिश आना चाहिए। सो दोस्तों, जो लोग भी इंटरेस्टेड है वो आ सकते हैं। वेन्यू आपको इंटरव्यू से थोड़ा, सेमिनार से थोड़ा पहले मिलेगा और इसमें अपॉइंटमेंट्स लेना होगा क्योंकि ऑब्वियसली हमें सेटिंग अरेंजमेंट प्रॉपर करना है, टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर करना है, इसलिए जो लोग भी आना चाहते हैं वो डेफिनेटली प्लान करके आ सकते हैं। और दोस्तों इसमें जो एरिया है नॉर्थ ईस्ट का है, जो लोग, जिन लोगों को भी कंफर्टेबल हो वो डेफिनेटली इस वेन्यू को ज़रूर अटेंड कर सकते हैं क्योंकि वहाँ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेस है ये। जो लोग भी नॉर्थ ईस्ट जाते हैं उनके लिए गुवाहाटी आना डेफिनेटली कंपलसरी है, उन्हें आना ही होता है। सो उन लोगों के लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वो डेफिनेटली आ सकते हैं। दोस्तों वीडियो कैसे लगा, अगर पसंद आए तो हमें दोस्तों में शेयर करें जिससे कि और भी लोग इसका लाभ ले सकते हैं, जो रिलेवेंट लोग हैं उसको उनको उनको इसका लाभ मिल सकता है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। हमारे वीडियोज़ को लगातार देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाला ऑप्शन जरूर दबाएं जिससे कि आपको आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। धन्यवाद।